हेलो स्टूडेंट, जय श्री महाकाल। तो कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद करती हूँ सभी अच्छे होंगे, मस्त होंगे और स्वस्थ होंगे। मैं आप सभी का स्वागत करती हूँ U Victor Gyan YouTube channel के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर। तो स्टूडेंट, आज के हमारी वीडियो का रहने वा, टॉपिक रहने वाला है तो Oriental Insurance Company Limited की तरफ से वैकेंसी आ चुकी है एडमिनिस्ट्रेशन ऑफिसर की पोस्ट पर। जिसने भी इसके नोटिफिकेशन नहीं देखे हैं वो एक बार जाके इसके नोटिफिकेशन सर्च कर लें और इसके ऑनलाइन फॉर्म 12 अप्रैल तक भरे जाएंगे। ठीक है स्टूडेंट, तो इसके बारे में मैं आपको अगर थोड़ी बेसिक नॉलेज दे दूं तो इसमें वही स्टूडेंट अप्लाई कर सकते हैं जिनके पास इंजीनियर की डिग्री है या फिर अकाउंट्स का जिनके पास कोर्स किया हुआ है या फिर जो लॉ का नॉलेज रखते हैं वही लोग इनके लिए एप्लीकेबल कर सकते हैं। देखिए स्टूडेंट, हालांकि ये जो वैकेंसी है इसमें कंपटीशन तो टफ है। जो लोग बैंक का एग्ज़ाम कर रहे थे उसमें कुछ एग्ज़ाम कुछ मार्क्स से वो रह गए थे, तो उनके लिए ये अपॉर्चुनिटी बहुत ही अच्छी है, वो इसमें फिलअप करके अपना करियर अच्छा कर सकते हैं। क्योंकि ये जेनरिक वैकेंसी नहीं है, क्योंकि जिस तरह से मैं बात कर रही थी आपको बताया मैंने कि इसमें इंजीनियर, अकाउंट्स वाले और एलएलबी वाले ही बच्चे यानी जो लॉ करे हुए हैं वही लोग इसमें फिलअप कर सकते हैं। तो उनके लिए क्या होता है, उनकी जो पर्सनल जो उनके सब्जेक्ट होती है उसी के ऊपर ये पूरा एग्ज़ाम होगा, उनको अपने पर्सनल सब्जेक्ट के ऊपर ही एग्ज़ाम क्लैरिफाई करना होगा। चूँकि ये इतने सारे बच्चे हर एक अलग फील्ड के होते हैं तो ये अदर कंपटीशन से थोड़ा कंपटीशन इसमें कम हो जाता है। तो अगर आपके पास में इंजीनियर की या फिर अकाउंट्स की नॉलेज है जिसमें अलग-अलग पोस्ट पर वैकेंसियां हैं, आपको इसमें ऑफिसर की पोस्ट पर वैकेंसी निकली हुई तो आप इसमें एक बार नोटिफिकेशन नोटिफिकेशन चेक करके और इसमें 12 अप्रैल तक इसमें फॉर्म फिलअप करे जाएंगे तो आप उसको फिल कर सकते हैं। तो उसके बारे में बताऊंगी कि इसमें सैलरी स्लिप की क्या वीडियो रहने वाली है, किस तरह से आपको सैलरी मिलेगी, कितनी आपकी सैलरी मिलने वाली है। तो स्टूडेंट बात करते हैं इसमें एडमिनिस्ट्रेशन की ये स्केल है, पोस्ट निकली हुई है जिसमें स्केल वन की ये पोस्ट है। बेसिक पेमेंट इसका है पाँच हज़ार सॉरी पचास हज़ार नौ सौ पच्चीस रुपये, यानी fifty thousand nine hundred twenty five rupees का इसका बेसिक पे रहने वाला है। वहीं मैं बात करती हूँ बेसिक पे, ये बता दिया मैंने पाँच पचास हज़ार नौ सौ पच्चीस रुपये डी ए होता है, यानी महंगाई भत्ता है इसका पच्चीस हज़ार छः सौ सॉरी चार सौ बासठ रुपये, यानी twenty five thousand four hundred sixty two rupees का इसमें डीए महंगाई भत्ता है, जो कि साल में दो बार तीन से चार परसेंट के रेशो में बढ़ता रहता है। जिस तरह से महंगाई बढ़ती जाती है उसी तरह से ये बढ़ता है। लेकिन ये आपको पता है प्राइवेट लिमिटेड है।
जो कि एक पूर्णतः सरकारी नौकरी की तरह ही होगी। एच आर ए भी इसमें आपको मिलता है, यानी कि हाउस रेंट अलाउंसेंस होता है, वो होता है पंद्रह हज़ार दो सौ सतहत्तर रुपये। देखिएगा स्टूडेंट, हाउस रेंट को तीन कैटेगरी में डिवाइड किया हुआ है। एक होता है एक्स जोन, वाई जोन और जेड जोन। एक्स जोन में ट्वेंटी सेवन परसेंट के अकॉर्डिंग और वाई जोन में एटीन परसेंट और जेड जोन में आठ परसेंट। चूँकि इसमें आपको एक्स जोन के अकॉर्डिंग यानी ट्वेंटी सेवन परसेंट में दिया हुआ है एच आर ए पंद्रह हज़ार दो सौ सतहत्तर रुपीज़ का। वहीं इसमें टी ए आपका चार हज़ार रुपये। तो टोटल जो आपकी ग्रॉस सैलरी होती है वो ग्रॉस सैलरी आपके पास आ जाती है student ninety five thousand six hundred sixty four rupees, यानी तकरीबन छियानवे हज़ार रुपये आपको मंथली इसमें सैलरी मिलेगी। आपका बेसिक से पे तो अलग था इसमें, इसके अलावा आपके जो अलाउंसेज है जैसे कि D A, H R A और टी ए, इन सभी को मिला के आपको मिलता है नाइन्टी फाइव थाउजेंड। वहीं मैं बात करूँ आपका डिटेक्शन इसमें किस प्रकार से कटेगा, तो इसमें आपका पी एफ कटेगा स्टूडेंट, वो कटेगा आपका नौ हज़ार एक सौ छियासठ रुपये। ये आपका टोटल डिटेक्शन कटेगा नौ हज़ार एक सौ छियासठ रुपये सैलरी में से हर महीने आपका कटेगा। तो जब आपकी ग्रॉस सैलरी में से डिडक्शन कटेगा तो आपकी नेट सैलरी आएगी और आपकी नेट सैलरी जो होगी वो पर मंथ इतनी आपके अकाउंट में ट्रांसफ़र होंगी। ये है eighty six thousand four hundred ninety eight रुपये, यानी तकरीबन सत्तासी हज़ार के समथिंग आपके पास में हर मंथ ये सैलरी आने वाली है। तो स्टूडेंट अगर आप इस वैकेंसी के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो जल्दी कीजिए, क्योंकि इसकी लास्ट फॉर्म फिलअप करने की डेट है बारह अप्रैल। और जो भी स्टूडेंट इसमें अप्लाई कर सकते हैं उनकी क्वालिफिकेशन मैंने बता दी है। इंजीनियर की डिग्री होनी चाहिए, अकाउंट्स में इसमें अलग अलग पोस्ट पर वैकेंसियाँ निकली हुई है, मेडिकल में अलग डिपार्टमेंट में निकली हुई है, अकाउंट्स में अलग पर निकली हुई है। तो आप एक बार वो नोटिफिकेशन सरकार रिजल्ट डॉट कॉम से चेक कर सकते हैं। और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा ताकि जिन लोगों के पास भी ये वैकेंसी की न्यूज़ नहीं गई है उनके पास भी ये वैकेंसी की न्यूज़ जाए, और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। Thank you so much.